Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 6th of July 2021. तो गाइज आज है तारीख 6 जुलाई 2021 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है वियतनाम को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल जिसमें डिस्कशन किया गया सीबीएसई ने डिसाइड किया है वो अपने सिलेबस को कट डाउन करेगा। साथ ही साथ अब जो ये 2021 और 22 के बोर्ड एग्जाम्स होंगे ये दो फेज में कंडक्ट करवाए जाएंगे, नवंबर और अप्रैल में। तो ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट आया है, आप लोग देख पाओगे। अब ऐसा सब क्यों बोला गया है, क्योंकि अभी भी कोविड की सिचुएशन आपको सुधरती हुई नहीं नजर आएगी, उसकी वजह से ये सब स्टेप्स लिए गए हैं। आप लोग देख पाओगे लगातार स्कूल्स वगैरह बंद हैं, एग्जामिनेशन में हमेशा से ही आप लोग देख पाओगे पिछले कुछ टाइम से डिसरप्शंस आ ही रहे हैं इस कोविड नाइन्टीन की वजह से। तो उसके चलते सीबीएसई ने एक नया असेसमेंट इशू कर दिया है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए, और ये जो असेसमेंट है ये है साल 2021-22 वाले बच्चों के लिए। इसमें क्या होगा, सिलेबस को थोड़ा सा रिड्यूस किया जाएगा, साथ ही साथ जो बोर्ड एग्जाम्स हैं ये साल में दो बार कंडक्ट करवाए जाएंगे। जैसे कि आप कह सकते हो, अभी मैंने बताया नवंबर में हो जाएंगे एक बार और एक बार अप्रैल के अंदर ये एग्जाम्स देखने को मिलेंगे। अलग अलग फॉर्मेट में एग्जाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे, ऐसा स्टेटमेंट सीबीएसई का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ सिलेबस में बोला गया है थर्टी परसेंट तक सिलेबस को रिड्यूस किया जाएगा, जैसे कि अभी पहले भी किया गया था, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर क्या है कि ये सारी चीज़ें क्यों करी गई जा रही हैं, क्योंकि आज के टाइम पर भी कोविड की वजह से जो भी प्रॉब्लम्स है वो काफ़ी क्रिएट होती हुई नज़र आएंगी। आज के टाइम पर भी आप कह सकते हो कि सिचुएशन सुधरती हुई नहीं आ रही है। अभी हम लोगों ने देखा साल 2020-21 के बोर्ड एग्जाम्स को कैंसिल करा गया, चाहे वो क्लास टेंथ के हो क्लास ट्वेल्थ के हो, सभी एग्जाम्स को कैंसिल करे कर दिए गए थे। तो यहाँ पर आप लोगों ने ये देखा, तो उसी वजह से सीबीएसई अब की बार एक स्टेप्स पहले से लेकर चल रहा है, उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर ये आर्टिकल दिया गया है, ठीक है। एग्जामिनेशन जो भी होगा वो थोड़ा सा कम टाइम का होने वाला है, साथ ही साथ यहाँ पर दो बार ये पेपर देखने को मिलेगा। तो ये कोई हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, बट यहाँ पर होता क्या, ये न्यूज़ एनालिसिस बहुत सारे क्लास इलेवन ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स भी देखते हैं।
ज़रा बताओ कौन कौन है क्लास इलेवन ट्वेल्थ का, बहुत सारे लोग देखते हैं, ठीक है। तो फिर उनके लिए यहाँ पर ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलो फिर उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो यहाँ पर एक आर्टिकल आता है जहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया गुपकर अलायंस के द्वारा कि वो प्राइम मिनिस्टर के साथ जो ये मीटिंग हुई थी गुपकर अलायंस की, आपको मालूम होगा 24 जून वो तारीख थी, तो उस मीटिंग से काफ़ी हद तक डिसअपॉइंटमेंट है ये लोग, ठीक है, एक तरीके से खुश नहीं है। इनका कहना यह है जितने भी मेजर्स लिए गए हैं वो मेजर्स सही नहीं है, जिस भी जो भी यहाँ पर ये बातचीत हुई थी इस मीटिंग के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, इतना कुछ इंपॉर्टेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा एग्जाम के लिए। और एग्जाम के लिए यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, वो है गुपकर अलायंस। गुपकर अलायंस के बारे में मैं काफ़ी बार डिस्कशन कर चुका हूँ, आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें मालूम भी होंगी, तो मैं आपको बता देता हूँ। इस अलायंस के अंदर जम्मू एंड कश्मीर की बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जैसे कि आप कह सकते हो लगभग छः पॉलिटिकल पार्टीज़ आपको देखने को मिलेंगी। National Conference, People's Democratic Party हो गई, इंडियन नेशनल कांग्रेस हो गया, Jammu and Kashmir People's Conference, Communist Party of India, ये सारी पार्टीज़ हैं। इन सब ने मिलकर ये संगठन बनाया है, ये अलायंस बनाया है। और आपको ध्यान रखना है इस अलायंस का जो मेन पर्पज़ है वो है रिस्टोरेशन ऑफ आर्टिकल 370, यानी कि आपको मालूम होगा हमने जो है आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया, 35 ए को एब्रोगेट किया था साल 2019 में, तो उसकी वापस से मांग, उसको वापस से रिस्टोर करने का पर्पज़ ये गुपकर अलायंस रखता है। तो गुपकर अलायंस का मेन एम यही है कि इसका आर्टिकल 370 को वापस से लाया जाए। अगर हम लोग बात करें कुछ की पॉइंट्स की, तो ये जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इनका कहना यह है कि जो ये सेंटर ने यानी केंद्र सरकार ने डिसीजन लिया था जम्मू एंड कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को हटाने का, एक तरीके से ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है, ऐसा स्टेटमेंट दिया गया इनके द्वारा। उसी के साथ यहाँ पर इनकी मांग यही है, जैसे कि मैंने बार बार बताया कि ये आर्टिकल 370 35 ए को जो है वापस से रिस्टोर किया जाए। और कहना यह है कि इनके एब्रोगेशन के साथ में ही ये यानी कि ये जो स्पेशल स्टेटस है इसको हटाने के साथ में ही जो जम्मू कश्मीर के लोग हैं इनको डिसएम्पावर किया गया है, इनके पास से पावर छीनी गई है, ऐसे सारे स्टेटमेंट यहाँ पर गुपकर अलायंस देता हुआ नजर आता है। ओके, then उसके बाद एक और छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जहाँ पे बोला गया Supreme Court August that section 66 A of IT Act still used, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने मंडे में यहाँ पर बोला है, देखो काफ़ी आप कह सकते हो डिस्ट्रेसिंग वाली चीज़ है कि अभी भी यहाँ पर सिक्स, जो सेक्शन 66 ए है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का, वो आज के टाइम पर भी इसका इस्तेमाल होता हुआ नजर आएगा। लगभग छः साल बाद आ, इस, आप कह सकते हो कि छः साल पहले इसको स्ट्रक डाउन कर दिया गया था, लेकिन अभी भी यहाँ पर आप कह सकते हो इसका इस्तेमाल हो रहा है। अब ये सेक्शन 66 ए था क्या, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ ये सेक्शन 66 ए आपको तीन साल की इम्प्रिजमेंट दे सकता था, यानी तीन साल की सज़ा मिल सकती थी अगर कोई सोशल मीडिया मैसेज है जो कि एक एनॉयंस क्रिएट कर रहा है, यानी एक आप कह सकते हो कि दूसरे के अंदर चिड़पना या फिर अपमानजनक अगर ये सोशल मीडिया मैसेज होता है तो उसके रिगार्डिंग ये सेक्शन 66 ए वर्क करता था। ओके, फिलहाल इसको स्ट्रक डाउन कर दिया गया था और आप कह सकते हो ये जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसका वॉयलेशन करता था, ऐसा बोला गया और उसी के साथ इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला गया। लेकिन अब क्या है, इसका इस्तेमाल होता हुआ नजर आएगा, ऐसा स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया है। और हालांकि इसको छः साल पहले स्ट्रक डाउन किया, लेकिन फिर भी आज के टाइम पर काफ़ी हद तक ये यूज़ करता हुआ नजर आएगा। ओके, then उसके बाद एक और आता है इंपॉर्टेंट आर्टिकल, यहाँ पर आपको देख पाओगे Twitter failed to comply with IT rules, यानी कि जो ये हमारे IT rules 2021 है, जो ये नए रूल्स लेकर आए गए हैं इसी साल, तो सेंटर ये सरकार आप कह सकते हो ये रूल्स लेकर आई। अब सेंटर का स्टेटमेंट ये भी है कि ट्विटर आज के टाइम पर इन रूल्स को अच्छी तरीके से फॉलो नहीं कर रहा है। और देखो यहाँ पर इन रूल्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ, बहुत सारे लोगों को मालूम है, लेकिन यहाँ पर मैं वापस से रिवाइज़ कराने वाला हूँ। काफ़ी दिन हो गए पड़े हुए और साथ ही साथ बहुत सारे कमेंट्स भी आते हैं, डेली बेसिस पर कमेंट्स आते हैं कि ये वाला टॉपिक वापस से पढ़ा दो। जिस दिन भी अगर मैं मिस कर देता हूँ, जिस दिन मैं अगर ऐसा कहता हूँ कि हम लोगों ने पहले पढ़ रखा है, आज छोड़ देते हैं, बाद में पढ़ लेंगे, तो उसी दिन बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, बहुत सारे कमेंट्स भी आते हैं कि डेली बेसिस पर कवर करा करो, ठीक है, डेली बेसिस पर रिवीजन हो जाता है, तो ठीक है, फिर मैं यहाँ पे कवर कर देता हूँ। ठीक है, IT rules के बारे में हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। IT rules 2021 के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। जो ये न्यू IT rules 2021 है, ये GS paper two, GS paper three से आप लोग इसको आराम से रिलेट कर पाओगे। सिलेबस देखोगे तो वहाँ पर आपको कुछ टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि government policies and interventions, scientific innovations and discoveries, issues arising out of design, IT computers. ठीक है, ये सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे। बाय the way, syllabus के ऊपर वीडियो किस किस को चाहिए ज़रा ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। ठीक है, ये जो UPSC का सिलेबस है उसको लेकर भी बहुत सारे डिमांड रहती है, तो उसके रिगार्डिंग किस किस को वीडियो चाहिए वो भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन बताना, मैं कोशिश करूंगा कि आज वो वीडियो अपलोड कर दूं। ठीक है, अब यहाँ पे बात करते हैं हम लोग, ये जो आर्टिकल है IT rules वाला, ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि अभी हाल ही में गवर्नमेंट ने यहाँ पे नोटिफाई किया इन रूल्स को। अब यहाँ पे पहली चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है वो इस IT rule का पूरा नाम ध्यान रखना है, वो है information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021। ये चीज़ ध्यान रखनी है। अब आपको मैं मोटा मोटे तौर पे बताता हूँ, ये जो रूल्स लाए गए हैं ये सोशल मीडिया और जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं इनके कंटेंट को रेगुलेट करने के लिए ये पूरे के पूरे आप कर सकते हो IT rules लाए गए। इसका बैकग्राउंड की बात करें, साल 2018 से ही बातचीत चल रही थी। साल 2018 से यहाँ पे कोशिश ये करी जा रही थी कि हम लोग कुछ गाइडलाइंस लेकर आएँ ताकि ये जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी हो गया, rape, gang rape images, video sites, ये जो कंटेंट्स वगैरह आपको देखने को मिलते हैं, ये जो आप कह सकते हो फेक कंटेंट हो गया, सेक्सुअल कंटेंट हो गया, इसके ऊपर कहीं ना कहीं रोक लगाई जाए, इसको कहीं ना कहीं रेगुलेट करा जाए। इसको लेकर बहुत पहले से ही बातचीत चल रही थी, लेकिन फिर उसके बाद यहाँ पर फाइनली इस पूरे IT rules को हम लोग लेकर आ चुके हैं। Then उसके बाद यहाँ पर हुआ क्या है, जो गवर्नमेंट है ये पूरा IT rules को लेकर आई है और इस IT rule का नाम मैंने अभी आप लोगों को पूरा नाम बताया है। अब हम लोगों को क्या देखना है, हम लोगों को देखनी है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। जो ये रूल है इसके अंदर सबसे पहले चीज़ तो देखो ये डिस्कस करी गई है कि अगर यहाँ पर कोई भी प्लेटफॉर्म है, कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, तो उसको ये रूल्स, सारे के सारे रूल्स फॉलो करने होंगे। पहला रूल क्या बोलता है यहाँ पर, ग्रीवेंस रेड्रेसल मैकेनिज्म, ये बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है, मतलब कंपलसरी है। यानी कि कोई भी यहाँ पे, जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल ले लें ट्विटर का ही, तो ट्विटर को क्या करना पड़ेगा, अपना एक ग्रीवेंस ऑफिस खोलना पड़ेगा जो कि कंप्लेंट्स वगैरह से टैकल करे। यानी कि आप हो, मैं हूँ, हम लोगों को कोई भी ऐसा कंटेंट लगता है, ठीक है, जो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं वॉयलेशन कर रहा है इन रूल का, तो हम लोग उसको लेकर कंप्लेंट दर्ज करवा सकते हैं। तो वो जो कंप्लेंट है एक तरीके से वो ग्रीवेंस ऑफिसर के पास जाएगी और वो कंप्लेंट को जल्दी से जल्द सॉल्व किया जाएगा। ओके, नाउ जो ये ग्रीवेंस ऑफिसर है ये इस कंप्लेंट को 24 घंटे के अंदर सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करेगा। उसके बाद यहाँ पे ये रूल्स के अंदर और चीज़ें क्या हैं, एक ऑनलाइन सेफ्टी बरकरार रखी जाए, साथ ही साथ जो यूज़र्स हैं उनके एक सिक्योरिटी को बरकरार रखा जाए। लगभग आप कह सकते हो कि 24 घंटे के अंदर अंदर जो भी कंप्लेंट्स वगैरह हैं इनको रिगार्डिंग काम किया जाएगा। खासकर आप कह सकते हो ये सेक्सुअल इमेजेस हो गए, सेक्सुअल एक्ट हो गए, या फिर कुछ भी यहाँ पर ऐसा कंटेंट हो गया जो कि पोर्नोग्राफिक रिलेटेड है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर कोई भी ऐसी फेक न्यूज़ हो गई है जो भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बवाल क्रिएट कर रही है। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे अपॉइंटमेंट्स की, तो यहाँ पर क्या है कि ज़रूरत है कि एक चीफ कंप्लायंस ऑफिसर को भी अपॉइंट किया जाए, ठीक है, जो कि इन सब चीज़ों को टैकल करेगा, इन सब चीज़ों को देखेगा। एक कंप्लायंस रिपोर्ट पब्लिश करनी होगी इन सारे सोशल मीडिया हैंडल्स को, ठीक है, मंथली बेसिस पर एक रिपोर्ट पब्लिश करनी होगी कि हाँ ये सारे आप कह सकते हो कंटेंट वगैरह को रिमूव किया गया है। अभी हाल ही में आपको मालूम होगा गूगल वगैरह ने भी अपनी एक रिपोर्ट पब्लिश करी थी, हमने डिस्कशन भी किया था। देन उसके बाद यहाँ पर इस रूल के अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है जिसके ऊपर काफ़ी डिस्प्यूट क्रिएट हुआ था पिछले कुछ दिनों में, कि ओरिजिनेटर को आपको इनेबल करना होगा, यानी कि ओरिजिनर की ओरिजिनेटर की आइडेंटिटी को बताना होगा। मतलब कि कोई फेक कंटेंट, मान लो व्हाट्सएप के ऊपर कोई मैसेज है वो फॉरवर्ड पे फॉरवर्ड हो रहा है और वो काफ़ी फेक कंटेंट है, ठीक है, मतलब पूरी तरह से अफवाह है और वो काफ़ी फैल चुकी है और उससे कंट्री में काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो चुका है, ठीक है, वेरियस पार्ट्स में बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है। अब क्या होगा, यहाँ पे सरकार क्या चाहेगी, सरकार चाहेगी उस ओरिजिनेटर को ढूंढना, यानी कि ये मैसेज की शुरुआत कहाँ से हुई है, सबसे पहले बंदे ने जो है ये मैसेज किसने सेंड किया है उसको पकड़ा जाए, फिर उसके खिलाफ यहाँ पर स्टेप्स लिए जाएंगे। तो ये ओरिजिनेटर को यहाँ पे खोजने का काम करता है पूरी तरह से, जहाँ से ये मैसेज ओरिजिन हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, जो अनलॉफुल इन्फॉर्मेशन है उसको रिमूव करने के लिए इस IT rules के अंदर कहा गया है कि कोई भी अगर अनलॉफुल ऐसी आप कह सकते हो इन्फॉर्मेशन है जो कि इंडिया की सोवरेनिटी, इंडिया की इंटीग्रिटी को हर्ट कर रही है, तो फिर आपको करना क्या है, उस इन्फॉर्मेशन को रिमूव करना, या फिर इंडिया के आप कह सकते हो जो पब्लिक ऑर्डर हो गया, फ्रेंडली रिलेशन हो गया फॉरेन कंट्रीज़ के साथ, अगर इन चीज़ों को हर्ट कर रही है और भी वो कुछ वेरियस डायमेंशंस बताए गए, तो उन सब चीज़ों को यहाँ पर आप कह सकते हो रिमूव कर देना है। उसी तरीके से जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स है, ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स के लिए भी कुछ ऐसी गाइडलाइंस लाई गई थी। अब ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स आपको मालूम होगा जैसे कि अमेजन प्राइम वगैरह हो गए, ये सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है, अब इनके लिए क्या होता है, ये जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है यहाँ पर सबसे ज़्यादा सेक्सुअल कंटेंट देखने को मिलेगा। तो इस कंटेंट को अलग अलग कैटेगरी में बांटने को बोला गया, जैसे कि सात साल की उम्र से जो प्लस वाले बच्चे हैं उनके लिए कंटेंट अलग होगा, थर्टीन प्लस अलग होगा, सिक्सटीन प्लस होगा अलग, और साथ ही साथ जो एडल्ट के लिए है वो कंटेंट होगा अलग। तो मतलब अलग अलग कैटेगराइजेशन होगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया। एक पेरेंटल लॉक भी होगा ताकि जो है यहाँ पर एक लॉक लगाया जा सके, ठीक है, और एक तरीके से मतलब ये जो कंटेंट है ये सभी के लिए अवेलेबल ना हो। उसके बाद डिस्प्ले रेटिंग देनी होगी, बताना होगा मतलब कि इस कंटेंट को स्टार्ट करने से पहले बताना होगा, हाँ इस कंटेंट के अंदर ये चीज़ है, ये इतने प्लस एज के लिए है, प्लस यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं। ऐसी चीज़ें यहाँ पर पहले से ही स्क्रीन पर बतानी होगी। साथ ही साथ ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के रिगार्डिंग भी आपको ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म रखना होगा, मतलब कोई भी कंप्लेंट आती है तो इस कंप्लेंट की सुनवाई भी यहाँ पर ये लोग करने वाले हैं। साथ ही साथ जो ये ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म है ये आपकी दिक्कतों को एक तरीके से सॉल्व करता हुआ नजर आएगा। और जो ये रिड्रेसल मैकेनिज्म है ये आपको तीन लेवल के अंदर देखने को मिलेंगे। एक होगा सेल्फ रेगुलेशन होने वाला है, और दूसरा यहाँ पे सेल्फ रेगुलेशन जो ये पब्लिशर्स का है खुद का होने वाला है। देन उसके बाद यहाँ पर ओवरसाइट मैकेनिज्म होने वाला है, यानी कि जो ये self regulation by the publisher है, पब्लिशर अपने आप का एक ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर को अपॉइंट कर लेगा। जो सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी होने वाला है, यहाँ पर क्या होगा, एक आप कह सकते हो कि सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी जो है पब्लिशर्स की वो बनाई जाएगी और उस बॉडी को हेड करेंगे सुप्रीम कोर्ट के, आप कह सकते हो एक रिटायर्ड जज हो सकते हैं, वो यहाँ पे इसको हेड कर सकते हैं। देन उसके बाद ओवरसाइट मैकेनिज्म में एक कमेटी वगैरह बनाई जाएगी, इंटर डिपार्टमेंटल कमेटी, जो कि यहाँ पर इन ग्रीवेंसेस की सुनवाई करेगी, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, हमने काफ़ी दिन बाद रिवाइज करा है और मतलब सब याद ही आ गया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये IT rules हो जाते हैं। तो अभी इसी को लेकर यहाँ पे चर्चा है कि ट्विटर फेल हो चुका है, ट्विटर ने अच्छे से इन रूल्स को कंप्लाई नहीं किया है, इनका पालन नहीं किया है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर यह बोली गई, इसके पीछे का रीज़न क्या है, रीज़न ये है कि जो ये ग्रीवेंस है, ग्रीवेंस ऑफिसर्स वगैरह हैं, इनको बहुत ही ज़्यादा लेट यहाँ पे अपॉइंट किया जा रहा है ट्विटर के द्वारा। हालांकि बहुत सारी जो अदर सोशल मीडिया कंपनीज़ हैं उन्होंने काफ़ी जल्दी यहाँ पर ये स्टेप्स उठा लिए हैं और वो काफ़ी हद तक IT rules को फॉलो करती हुई भी नज़र आ रही हैं। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है फेशियल रिकॉग्निशन का इस्तेमाल किया जा रहा है। अगर आप लोग यहाँ पर जो भी वैक्सीनेशन के बेनिफिशरीज़ हैं, ठीक है, तो उनको एक तरीके से वेरिफिकेशन करने के लिए, तो उनको वेरीफाई करने के लिए, मतलब आप वैक्सीन लगवाने जाते हो तो आपको वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर फेशियल रिकॉग्निशन का इस्तेमाल किया जा रहा है, यहाँ पे गवर्नमेंट का कहना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, हो क्या रहा है यहाँ पे जो ministry of health and family welfare है, इन्होंने एडमिट किया, एक आरटीआई करी गई थी। आरटीआई यानी कि आप कह सकते हो कि राइट टू इन्फॉर्मेशन क्या होता है आगे हम डिस्कस करेंगे। तो इसके रिस्पॉन्स में ये बोला गया जो ये फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी है ऑनलाइन वेरिफिकेशन के लिए जो ये वैक्सीनेशन सेंटर पर इस्तेमाल करी जा रही है, यहाँ पे क्या हो रहा है, ये बिल्कुल फेल हो चुकी है। कोई यहाँ पर आप कह सकते हो कोई ये लेजिस्लेटिव या लीगल ऑर्डर प्रोवाइड नहीं करेगी, ऐसा यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। अब क्या हो रहा है ना कि ये जो फेशियल रिकॉग्निशन ऑथेंटिकेशन है ना, एक तरीके से यहाँ पर आधार कार्ड का आपका वेरिफिकेशन हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन से पहले, तो उसी को लेकर यहाँ पर ये चर्चा हो रही है। अब यहाँ पे आपको देख पाओगे एक चीज़ और इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखने को मिल रही होगी, जो आरटीआई है, आरटीआई के रिस्पॉन्स में यहाँ पर जो आरटीआई के रिस्पॉन्स उन्होंने ही बोला है कोई लीगल ऑर्डर वगैरह नहीं है इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करने के लिए, ठीक है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है आरटीआई के रिस्पॉन्स में। ना ये आरटीआई क्या है, ये राइट टू इन्फॉर्मेशन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है आपके पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, काफ़ी लंबा चौड़ा टॉपिक है, मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। जो ये नोट्स वगैरह है वो आप नीचे देख ही रहे होंगे, सब आपको मिल ही जाते हैं, ठीक है। जो ये इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बात करें इसकी, जैसे मैंने बताया पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। राइट टू इन्फॉर्मेशन एक फंडामेंटल राइट है, आर्टिकल 19 और क्लॉज 1 के अंदर आता है यह भारत के संविधान के अंदर। 1976 में एक केस हुआ था Raj Narayan versus the state of Uttar Pradesh case, ठीक है। अब यहाँ पर इसी के अंदर ये जो राइट टू इन्फॉर्मेशन है इसको रूल किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा और बोला गया कि इसको अब ट्रीट किया जाएगा एज अ फंडामेंटल राइट, ठीक है, क्योंकि इंडिया एक डेमोक्रेसी है तो यहाँ पर लोगों के पास होना चाहिए एक राइट ऐसा जो कि गवर्नमेंट के बारे में जान सके, गवर्नमेंट कर क्या रही है, गवर्नमेंट से रिलेटेड जो है क्वेरीज वगैरह यहाँ पर पूछी जा सके। तभी तो बोला जाता है आरटीआई करो, राइट टू इन्फॉर्मेशन करो, जहाँ से हम लोग सरकार से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने जो है इस राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट को इनेक्ट किया कब, 2005 के अंदर, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। अब right to information act of 2005 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये पावर देता है अपने सारे, आप कह सकते हो कि ऑर्डिनरी सिटीजन्स को, जितने भी लोग हैं यहाँ पे कंट्री के अंदर, वो यहाँ पे हमारी सरकार से क्वेश्चन कर सकते हैं, उनके वर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल भी किया जाता है आरटीआई का, ताकि जो है करप्शन वगैरह को देखा जाए कि मतलब क्या करप्शन हुआ है, ठीक है, गवर्नमेंट का क्या काम है, इन सबको अनकवर किया जाए, इनके ऊपर से कपड़ा हटाया जाए, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बोली जाती हैं। देन उसके बाद जितनी भी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज़ हैं, एजेंसीज़ हैं, ओड एंड कंट्रोल हो गई या फिर और भी ऑर्गेनाइजेशंस हो गए जो कि यहाँ पर गवर्नमेंट जो है पूरी तरह से फाइनेंस कर रही है, वो सब इस एक्ट के अंदर में आती हैं। अगर आरटीआई करी जाती है इनके रिगार्डिंग तो इन सबको ये जवाब देना पड़ता है। अब यहाँ पे आरटीआई किस टाइप की रिक्वेस्ट करी जाती है, तो सिटीज़न जो है कोई भी इंफॉर्मेशन सरकार से पूछ सकता है, कोई भी इंफॉर्मेशन, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी भी होती हैं मतलब कि जो कि बहुत ही ज़्यादा वैसी पर्सनल हो जाती हैं जो कि नहीं पूछ सकते, तो वो भी हो जाता है कि मतलब कोई कोई इन्फॉर्मेशन होती है जो कि नहीं पूछ सकते, लेकिन क्या होगा अगर उसकी भी ज़्यादा डिमांड होगी तो वो इन्फॉर्मेशन भी पूछी जा सकती है, तो उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। आरटीआई एक्ट का मेन मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव्स यही रहेगा, ये जो भी यहाँ पे लोग हैं उनको पावर देगा कि जो सरकार से हम लोग क्वेश्चन कर सकते हैं, पहली पावर तो यही आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर एक ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करके रखेगा, यानी कि सरकार कैसा वर्क कर रही है उसके अंदर एक ट्रांसपेरेंसी वगैरह देखने को मिलेगी। साथ ही साथ ये जो एक्ट है ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा जो करप्शन वगैरह उसको कम करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे सरकार से बार बार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो यहाँ पे करप्शन वगैरह भी कम होता हुआ नज़र आएगा। और उसी तरीके से एक सतर्कता बनाई रखी जा सकती है, एक नज़र रखी जा सकती है गवर्नमेंट के ऊपर ऐसा भी यहाँ पे बोला गया है। तो ये सारे काफ़ी फ़ायदे हो सकते हैं, काफ़ी ऑब्जेक्टिव भी हैं इस राइट टू इन्फॉर्मेशन के। उसके बाद कुछ सेक्शंस के बारे में डिस्कशन किया गया है, कुछ प्रोविजंस हैं, कुछ खासकर प्रोविजंस हैं इस एक्ट के, वो है सेक्शन टू क्लॉज एच आपको ये देखने को मिलेगा, जहाँ पर पब्लिक अथॉरिटीज़ का मतलब है जितनी सारी अथॉरिटीज़ हो गई, बॉडीज़ हो गई जो कि यूनियन गवर्नमेंट के अंडर में आती हैं, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल बॉडीज़, ठीक है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो ये सभी जो है आरटीआई के अंडर में आती हैं। उसी तरीके से सेक्शन फोर क्लॉज भी आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे गवर्नमेंट जो है मेंटेन करना है गवर्नमेंट को एक तरीके से जो भी इंफॉर्मेशन है उसको बतानी है, जो भी यहाँ पर पूछी जा रही है तो गवर्नमेंट को इसकी जवाब भी देना है। सेक्शन सिक्स आपको देखने को मिलेगा, उसी तरीके से सेक्शन सेवन देखने को मिलेगा, या अलग अलग आपको सेक्शंस देखने को मिल जाएंगे। फिलहाल जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दी है, बाकी सारी चीज़ आपको एज it is वहाँ पर मिल जाएंगी। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे। नाउ यहाँ पर आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो बोला गया है ममता ने अर्ज किया, यानी कि जो ये ममता बनर्जी हैं इन्होंने यहाँ पर जोर दिया प्राइम मिनिस्टर के ऊपर कि वो जो ये पेट्रोल के ऊपर टैक्सेस वगैरह हैं इसको कम करें, डीजल के ऊपर टैक्सेस हैं उसको कम करें, क्योंकि आज के टाइम पर पेट्रोल के दाम क्रॉस कर चुके हैं सौ रुपये पर लीटर। तो आप समझ सकते हो कि ये दाम काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। इनफैक्ट यहाँ पर आप कह सकते हो बहुत सारे क्राइसिस ऐसे भी देखने को मिलेंगे जहाँ पर जो ओपेक कंट्रीज़ हैं, खासकर जहाँ से हम लोग पेट्रोल वगैरह लेते हैं, ठीक है, वहाँ से भी क्या आपको देखने को मिलेगा, वहाँ से भी जो है प्राइसेस वगैरह काफ़ी बढ़ चुके हैं। उसी की वजह से हमारे कंट्री के अंदर भी आपको ये प्राइसेस बढ़ते हुए नजर आएंगे। उसके बाद जो ये टैक्सेस वगैरह हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा लगा दिए गए हैं, तो उसी की वजह से यहाँ पर और ज़्यादा प्राइसेस महंगे हो और ज़्यादा प्राइसेस बढ़ चुके हैं, तो उसी के बारे में यहाँ पर ये चर्चा हो रही है। लेकिन आप यहाँ पर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, ओपेक कंट्री के बारे में ज़रूर बताना, ओपेक क्या, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है, इसके अंदर कितनी कंट्री हैं, इनका क्या मेन काम है, ये ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन बताना। काफ़ी बार मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, काफ़ी बार मैंने आप लोगों को उसको रिगार्डिंग नोट्स वगैरह सेंड कर रखे हैं। नाउ तो वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी, मंडे में इन्होंने बोला कि देखो यहाँ पर ये तो चौंक गई हैं प्राइसेस देखने के बाद, जो ये पेट्रोल के प्राइस हैं ये सौ रुपये पर लीटर पहुँच चुके हैं बहुत सारे राज्यों के अंदर। और उसी के साथ इन्होंने एक लेटर लिखा प्राइम मिनिस्टर को, और इन्होंने यहाँ पर उस लेटर में बोला है कि आप अगर हो सके तो जल्द से जल्द, पहली बात तो हो सके क्या एक रिक्वेस्ट करिए, जो ये टैक्सेस हैं इनको रिड्यूस किया जाए इन सब चीज़ों के ऊपर से, क्योंकि इसकी वजह से, टैक्सेस की वजह से जो है ये काफ़ी ज़्यादा प्राइसेस बढ़ चुके हैं, और जो ये टैक्सेस खासकर सेंट्रल गवर्नमेंट ने लगाएँ उसकी वजह से प्राइसेस बढ़े हैं, ऐसा इनका कहना है। तो इसको कम किया जाए, उसी के रिगार्डिंग एक लेटर लिखा गया है और वही एक आर्टिकल छाप दिया गया है न्यूज़पेपर में। उसके बाद एक आर्टिकल आपको यहाँ पर ये वाला देखने को मिलेगा, अगेन एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, one nation one ration card के बारे में डिस्कशन हुआ है। तो ये जो स्कीम है ये दिल्ली और बंगाल के अंदर आपको जल्दी देखने को मिलने वाली है। अब यहाँ पर इस महीने के एंड में ये स्कीम आती हुई नजर आएगी। हालांकि बोला यह जा रहा है अभी भी बहुत लेट हो चुका है, और इसी की वजह से जो है इसको क्रिटिसाइज़ भी किया जा रहा है। और आप कह सकते हो कि बहुत सारे स्टेट्स हैं जहाँ पर इसको इम्प्लीमेंट किया गया, लेकिन अभी के बारे में हम लोग बात करें तो बहुत सारे कंसर्न्स भी आपको देखने को मिलेंगे इस स्कीम के रिगार्डिंग। अभी यहाँ पर फ़िलहाल इतनी सी न्यूज़ है कि दिल्ली और वेस्ट बंगाल में जल्द से जल्द ये स्कीम लागू होने वाली है, खासकर इस महीने के एंड से। जो छत्तीसगढ़ है वो आज के टाइम पर पूरी का पूरा प्रोसेसिंग है इस स्कीम के अंडर में, उसके बारे में यहाँ चर्चा हो रही है। लेकिन अब हमारे एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, तो एग्जाम के लिए definitely one nation one ration card, ये जो स्कीम है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। एग्जैक्टली क्या है, चलो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। तो ये जो O N O R C scheme है, इसका मेन मकसद ये है, जो भी इनेबलिंग माइग्रेंट वर्कर्स होते हैं, माइग्रेंट वर्कर्स मतलब कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाकर काम कर रहे हैं, अपने घर से दूसरे राज्यों में जा रहे हैं काम करने के लिए, कुछ कमाने के लिए, अपना पेट पालने के लिए, फैमिली का खर्च चलाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर वो वर्कर्स जो हैं वो जा रहे हैं, ठीक है, और उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं तो वो लोग क्या करेंगे, वो लोग आप कह सकते हो कि वर्कर्स हो गए, उनके जो फैमिली मेम्बर्स हो गए, वो इधर से उधर ट्रैवल कर रहे हैं, एक, एक इधर एक जगह से दूसरी जगह पर जा रहे हैं कमाने के लिए, खाने के लिए। तो क्या करेंगे वो लोग, अब क्या होगा कि अब उन्हें राशन वगैरह चाहिए होगा तो कैसे लेंगे, ठीक है, क्योंकि राशन कार्ड एक पर्टिकुलर एरिया का पहले अलग सिस्टम था, लेकिन अब क्या है, अब one nation one ration card का सिस्टम ये बोलता है कि पूरे कंट्री में कहीं पर भी उसी राशन कार्ड से आप कह सकते हो कि कोई भी दुकान हो कंट्री के अंदर, कोई भी शॉप हो, वहाँ से आप फेयर प्राइसेस पे अपना राशन ले सकते हो। तो ऐसा यहाँ पर ये स्टेटमेंट है। इसका सीधा सीधा मतलब यही है one nation one ration card, यानी कि एक नेशन हो एक राशन कार्ड हो सभी का, कहीं कोई भी स्टेट्स हो वहाँ पर उसका इस्तेमाल किया जा सके और वहाँ से किसी भी शॉप से जो है वो राशन लिया जा सके। और ये जो भी पूरा प्रोसेस है ये N F S A act 2013 के अंडर होता है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013। पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस one nation one ration card को लॉन्च किया गया था अगस्त 2019 में। आज के टाइम पर 32 राज्य और यूनियन टेरिटरीज इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगी। इस मतलब 32 के अंदर स्टेट्स और जो है यूनियन टेरिटरीज दोनों ही हैं। इन्होंने यहाँ पर one nation one ration card को ज्वाइन कर लिया है और आप कह सकते हो लगभग 69 करोड़ ये जो बेनिफिशरीज हैं जो कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर में आते हैं उसको कवर किया जा रहा है, उन लोगों की हेल्प करी जा रही है इस पूरी की पूरी स्कीम से। आप कह सकते हो कि बहुत चार राज्य ऐसे हैं जिन्होंने अभी यहाँ पर ज्वाइन किया है इस स्कीम को, वो हैं आसाम, छत्तीसगढ़, दिल्ली और वेस्ट बंगाल आपको ये देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो उसी को लेकर यहाँ पर ये चर्चा हो रही है। देन उसके बाद यहाँ पर क्या है कि मतलब अभी यहाँ पर ये लोग ज्वाइन करने ही वाले हैं। अभी यहाँ पर ये जो आसाम, छत्तीसगढ़, दिल्ली और वेस्ट बंगाल के अंदर ये one nation one ration card लाया जाएगा और यहाँ पर भी चलाया जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर ये लोग भी ज्वाइन करने जल्दी से इस स्कीम को। अब यहाँ पे वर्क कैसे करता है, तो देखो ये वर्क करता है टेक्नोलॉजी के ऊपर, ठीक है। अब ये जो राशन कार्ड है, आधार नंबर है, ये सारी चीज़ें लगती हैं। उसके बाद ये जो सिस्टम वगैरह यहाँ पे आपका अंगूठा का आप कह सकते हो जो ये फिंगरप्रिंट वगैरह ली जाती है, ठीक है, आपने कभी देखा होगा, राशन वगैरह लिया होगा तो वहाँ पर फिंगरप्रिंट वगैरह भी ली जाती है। ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। जो ये सिस्टम है ये किस में रन करता है, ये दो पोर्टल के ऊपर, दो वेबसाइट के ऊपर रन करता है। एक है integrated management of public distribution system और दूसरा है अन्न वितरण। और ये दोनों ही आप कह सकते हो कि यहाँ पर क्या होता है कि जो रेलेवेंट डेटा है वो देखा देखने को मिलता है। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम इन दो पोर्टल्स पर रन करता हुआ नजर आता है। अभी मैंने आपको बताया जो जितनी भी चीज़ें चल रही हैं वो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अंडर में चल रही हैं। जितने भी बेनिफिशरीज़ हैं वो N F S A act 2013 के अंडर में ही जो है इनको फ़ायदा मिल रहा है। नाउ ये क्या है, तो देखो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो N F S A act है ये एक भारत सरकार का एक बहुत बढ़िया स्टेप था। यहाँ पर फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम चलाए जाते हैं, यानी कि जो है लोगों को एक तरीके से फूड प्रोवाइड करवाने की बात करी जाती है। इसके अंदर मिड डे मील स्कीम भी आती है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस भी आती है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब ये राशन वाला सिस्टम। साथ ही साथ जो मैटरनिटी होती है, यानी कि जो महिला हैं, ठीक है, जो जो कि बच्चे को जन्म देने वाली हैं, जन्म दे चुकी हैं, तो आप कह सकते हो कि लैक्टेटिंग वीमेन है जो कि अपने बच्चे को दूध पिला रही हैं, उनको भी बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं इस नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर में। तो इसका आपको इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देन उसके बाद आएंगे पेज नंबर नाइन पर, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट, तो पेज नंबर नाइन पर तो काफ़ी सारे बकवास आर्टिकल हैं, इसको आप लोग छोड़ सकते हो। पेज नंबर टेन पर बात करते हैं तो बात करी गई है यहाँ पर जो सिटीज़ हैं रिवर्स के आसपास आपको देखने को मिल जाएंगे, मतलब कि बहुत सारे शहर हैं जो कि आपको नदियों के पास देखने को मिल जाएंगे। तो उनसे यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि आप लोग कंजर्वेशन प्लान्स को चलाओ, यानी कि जो है आपको जो ये रिवर वगैरह हैं उसको एक तरीके से साफ़ सुथरा रखना है, एक तरीके से वहाँ पर उसको प्रोटेक्ट करना है, उसको लेकर चर्चा करी गई है। यहाँ पर आप देख पाओगे बहुत सारी सिटीज़ है जो कि रिवर बैंक्स पर सिचुएटेड हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पर बोला गया है कंजर्वेशन प्लान चलाने के लिए, और साथ ही साथ यहाँ पे मास्टर प्लान को प्रिपेयर करने के लिए बोला गया है, ताकि जो एक तो गंगा है उसको साफ बनाया जा सके। उसके बाद जो है बहुत सारी आप कह सकते हो कम्युनिटी, बहुत सारे लोग जो है, बहुत सारे लोग आसपास ही रिवर के आसपास देखने को मिलते हैं, ठीक है, रहते हैं, टाउन बसा रखा है, तो एक तरीके से उसको भी कहीं ना कहीं सोल्यूशन लेकर आया जाए, ठीक है, उन लोगों को भी यहाँ से हटाकर एक दूसरी जगह पर लेकर ले जाया जाए, उनके लिए भी एक सोल्यूशन लेकर आया जाए, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसी के साथ जो ये रिकमेंडेशन है टाउन्स के लिए हो गए या फिर मेन स्टेम अब गंगा के लिए हो गया, तो इसी के रिगार्डिंग यहाँ पे बहुत सारे स्टेट्स के ऊपर यहाँ पे वर्क करने की बातचीत करी गई है। साथ ही साथ ये भी बोला गया है कि बहुत सारे स्टेप्स उठाए जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे आ, कह सकते हो रिवर को प्रोटेक्ट करने के लिए आ, इसके जो ग्रीन कवर है उसको बढ़ाया जाएगा, मतलब ग्रीनरी के ऊपर काम किया जाएगा, ग्रीन बफर्स को बढ़ाया जाएगा, जो कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिल जाएंगे उनको हटाया जाएगा, जो ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको ज़्यादा एम्प्लॉय किया जाएगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे जो भी आप कह सकते हो टाउन्स वगैरह आसपास देखने को मिल जाएंगे रिवर्स के पास, जिसकी वजह से और ज़्यादा पोल्यूशन वगैरह क्रिएट हो जाता है, उनके लिए भी यहाँ पर कहीं ना कहीं एक दूसरा सोल्यूशन लाने की बातचीत करी जा रही है और यहाँ पर एक तरीके से रिवर्स को क्लीन करने की एक तरीके से सोच यहाँ पर रखी गई है। देन उसके बाद यहाँ पे एक आर्टिकल आप देख पाओगे बराबर में, कोविन मेड ओपन सोर्स, यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा एक स्टेटमेंट है।
प्राइम मिनिस्टर ने ये बोला है जो ये कोविन प्लेटफॉर्म है अब यहाँ पर एक तरीके से पूरा ओपन सोर्स बन चुका है, इसको हम लोग जल्द से जल्द अवेलेबल करवाने वाले हैं पूरी कंट्री के अंदर, पूरे भारत के अंदर ये पूरा का पूरा आप कह सकते हो प्लेटफॉर्म अवेलेबल होगा। जो प्राइम मिनिस्टर हमारे मोदी जी, इन्होंने यहाँ पर ये सारी चीज़ें बोली हैं मंडे में, ठीक है। उनका कहना यह है कि लगभग 200 मिलियन यूज़र्स आज के टाइम पर आरोग्य सेतु ऐप पर आपको देखने को मिल पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर उसी तरीके से जो ये कोविन प्लेटफॉर्म है इसको भी हम लोग पूरे के पूरे इंडिया के अंदर एक तरीके से अवेलेबल करवा देंगे, ऐसा इनके द्वारा एक स्टेटमेंट दिया गया है। ओके, देन उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे आते हैं page number 11, that is world section. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहला आर्टिकल आप यहाँ पर देख पाओगे, लगभग 1000 अफगान ट्रूप्स हैं जो कि फ्ली कर गए, एक तरीके से भाग गए हैं तजिकिस्तान के अंदर, ठीक है। अब क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हुई नजर आएंगी। मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ ये अफगानिस्तान, तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये है इंडिया का मैप, और इंडिया के कंपैरिजन में आप थोड़ा सा ऊपर जाओगे, इधर पाकिस्तान हो गया और ऊपर आपको ये अफगानिस्तान देखने को मिल जाएगा। क्वेश्चन एक ये भी है, क्या अफगानिस्तान भारत से बाउंड्री को शेयर करता है? ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में ये भी बताना, ठीक है। यहाँ पे अफगानिस्तान है और इसके ऊपर ही आपको ये तजिकिस्तान देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब क्या हो रहा है, अफगानिस्तान के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। अब अफगानिस्तान में हो क्या रहा है एग्जैक्टली, जो तालिबान है उसने अपना पूरी तरह से कंट्रोल जमाने की कोशिश शुरू कर दी है। अभी क्या है, यूएस के ट्रूप्स आपको अफगानिस्तान के अंदर देखने को मिल पाएंगे, ठीक है। यूएस के मतलब बहुत सारे ट्रूप्स थे जो कि 2001 के अंदर एंटर करे थे, यहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स को संभाल रखा था। लेकिन आज के टाइम पर क्या हो रहा है, अफगानिस्तान सरकार और तालिबान के बीच में बहुत सारे डिस्प्यूट्स आपस में क्रिएट होते हुए नजर आ रहे हैं। अभी इसलिए क्रिएट हो रहे हैं क्योंकि जो है यूएस के ट्रूप्स यहाँ से विड्रॉ कर रहे हैं और लास्ट डेट यहाँ पे अमेरिका ने ये रख रखी है 11 सितंबर तक अपने सारे जवानों को यहाँ से ये बाहर निकाल देगा। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं ये आर्टिकल और भी बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ के अंदर कवर किया जाने वाला है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी आपको ध्यान रखनी है कि देखो अभी के इस आने वाले टाइम पर जो है ये आर्टिकल लगातार आपको न्यूज़ में देखने को मिलने वाला है, बहुत लंबे समय तक इसको न्यूज़ में कवर किया जाएगा। अब तालिबान जो है काफ़ी सारी चीज़ों को कैप्चर कर चुका है, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर उसने अपना कब्जा कर लिया है। लोगों को यहाँ पर लड़ाइयाँ चल रही हैं तालिबान और जो है वहाँ की अफगानिस्तान सरकार की फोर्सेस हैं उनके बीच में। अफगानिस्तान की जो सरकार की फोर्सेस हैं वो यहाँ से उधर आप कह सकते हो इधर से उधर भागती हुई नजर आएंगी, जो कि तजिकिस्तान के अंदर आपको देखने को मिलेगा, तजिकिस्तान के अंदर चली गई हैं, ठीक है। आप कह सकते हो लगभग हज़ार अफगान ट्रूप्स हैं जो कि तजिकिस्तान के चले गए इस पूरे के पूरे पूरे के पूरे इस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से। देन उसके बाद आज के टाइम पर बहुत सारी जगह पर अभी क्या हुआ है, हाल ही में ही जो यूएस के ट्रूप्स हैं वो एक तरीके से अपना पूरी तरह से जो बगराम एयरबेस है उसको भी छोड़ गए हैं और उसके साथ जो है अभी के टाइम पे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां पर तालिबान ने कंट्रोल बना लिया है और आने वाले टाइम पे सिचुएशन ऐसी देखने को मिल सकती है कि काबुल के ऊपर भी जो है अब ये जो तालिबान है वो कंट्रोल कर ले, काबुल को भी जो है कब्जे में कर ले, क्योंकि जो काबुल है वो कैपिटल है अफगानिस्तान की। लेकिन ये तो इसमें काफ़ी टाइम लग सकता है, ऐसे ही बहुत सारी स्टेटमेंट बताती हैं, लेकिन अभी क्या है, हो सकता है कि यहाँ पर ये स्टेटमेंट फेल हो जाए और जल्द से ही जो है जो तालिबान है वो काबुल के ऊपर भी कब्जा कर ले। जो तालिबान है इसके अंदर आपको बहुत मतलब कम मात्रा में लोग देखने को मिल पाएंगे, लगभग यहाँ पे सत्तर से पिछहत्तर हज़ार ये लोग हैं। बहुत सारी कंट्रीज़ जो है तालिबान को इन्हों तालिबान को एज अ टेररिस्ट डेजिग्नेशन दे रखा है, मतलब टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की तरह रिकग्नाइज़ करती हैं। और जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यही याद रखनी है कि हो सकता है आने वाले टाइम पे काबुल के ऊपर कब्जा उधर उसके बाद जो है बहुत सारी कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट होने वाली हैं और ये आर्टिकल हमें लगातार न्यूज़ में देखने को मिलने वाला है। उसके बाद एक आर्टिकल ये देखने को मिलेगा जहां पर बोला गया armed man kidnap 140 school students in Nigeria. Nigeria के अंदर लगभग 140 स्कूल के बच्चों को किडनैप किया गया आर्म्ड एक तरीके से मैन के द्वारा, मतलब जिसके पास बहुत सारे हथियार थे, बहुत ज़्यादा हथियार थे, इसने 140 स्टूडेंट्स को किडनैप किया। नाइजीरिया के अंदर आप कह सकते हो ये आम सी बात नज़र आती है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा किडनैपिंग देखने को मिलती है बच्चों की। यहाँ पर आप देख पाओगे नाइजीरिया कहाँ पर है, तो ये है इंडिया का मैप और इंडिया के मैप से आप लोगों को चलना है इधर, आपको यहाँ पर ये नाइजीरिया नज़र आएगा, ठीक है। नाइजर के नीचे ये है नाइजीरिया, ठीक है, इसके बारे में ध्यान रखना। और जो ये पूरा का पूरा अफ्रीकन नेशन है, यहाँ पर अगर हम बात करें टेररिज्म वगैरह काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है, बहुत ज़्यादा टेररिज्म नज़र आता है, ठीक है, इस पूरे का पूरा अफ्रीकन नेशन के अंदर, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। नाउ अभी मैं कुछ पिक्चर भी आप लोगों को दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले अभी आपको एक चीज़ मालूम होगा, मैंने बहुत सारे आपको नोट्स दिखाए, जैसे कि IT rules, RTI, Gupkar alliance, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने नीचे देखी हैं, वो सब आपको न्यूज़पेपर के पीडीएफ में मिल ही जाएगा। लेकिन बहुत सारे लोग हैं जिनके न्यूज़पेपर के पीडीएफ में वो सारी चीज़ें ओपन नहीं होती हैं। अगर वो वहाँ पर ओपन नहीं होती हैं तो आपको सीधा सीधा टेलीग्राम पर जाना है और दूसरा चैनल ज्वाइन कर लेना है, Deepak Yadav Education नोट्स, ठीक है। यहाँ पर आपको ये नोट्स वाला चैनल मिल जाएगा। आपको ये दोनों ही चैनल को ज्वाइन करना है, क्योंकि इस वाले चैनल पर क्या होता है, जो सारी वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है, जो पीडीएफ है वो यहाँ पर आपको मिल जाती है। क्योंकि होता क्या है, यूट्यूब जो है नोटिफिकेशन वगैरह बहुत कम देने लगा है, तो उसकी वजह से यहाँ पर आपको टेलीग्राम पर अगर आप लोगों ने ज्वाइन कर रखा है तो यहाँ पे सारी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाती हैं। नोट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको सारे के सारे नोट्स मिल जाते हैं, तो आप इसको भी जाकर ज्वाइन कर सकते हो। मैं आपको ये वाली पिक्चर दिखा रहा था, अभी हम लोगों ने यही पूरा का पूरा अफ्रीका नेशन देखा था। यहाँ पे आपको नाइजीरिया देखने को मिलेगा। नाइजीरिया के अंदर भी बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेंगे, जैसे कि बोको हरम हो गया, इस्लामिक स्टेट वेस्ट अफ्रीका हो गया, ठीक है। उसी तरीके से आप कह सकते हो और ही बहुत सारे एरियाज जैसे कि बुर्किना फासो हो गया, यहाँ पर आपको बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिल पाएंगे। तो उसी तरीके से जो अफ्रीका पूरा का पूरा अफ्रीका है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिलिटेंट इस्लामिस्ट ग्रुप हैं। ये पूरा मैप काफ़ी अच्छा है, इसके बारे में ध्यान रखना, काफ़ी बार हमने इसके बारे में डिस्कशन भी किया है।
अब यहाँ पे मैं बात करूँ बोको हरम के बारे में भी हमने देखा नाइजीरिया के अंदर बोको हरम एक फेमस है और इनफैक्ट ये पूरे के पूरा अफ्रीका के अंदर बोको हरम जो ये इस्लामिस्ट मिलिटेंट ग्रुप है ये पूरा का पूरा सबसे ज़्यादा फेमस है क्योंकि इन्होंने सबसे ज़्यादा अत्याचार भी किया है। और एक बार ये सबसे ज़्यादा फेमस कब हुए थे? 2014 में, जब यहाँ पर इन्होंने 300 गर्ल्स को किडनैप किया था, तो तब से ज़्यादा सबसे ज़्यादा यहाँ पर तभी से ये लोग फेमस हैं। ओके, देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बात करते हैं। यहाँ पे बोला गया है चाइना चाहता है अपने टाइज, अपने रिलेशंस को और ज़्यादा बढ़ाना, कौन कौन सी कंट्रीज़ के साथ? यूरोप के साथ, ठीक है। और ऐसा शी जिनपिंग ने बोला है मैक्रों से, इमैनुअल मैक्रों से और साथ ही साथ मर्केल से, ठीक है। अभी यहाँ पर आप लोग देख पाओगे जो जर्मन के चांसलर हैं एंजेला मर्केल, इनसे बोला गया, और जो फ्रेंच के प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रोन, उनसे यहाँ पर ये स्टेटमेंट दिया गया है चाइनीज़ प्रेसिडेंट के द्वारा। और कहना यह है कि जो है आने वाले टाइम पर चाइना कोशिश ये करने वाला है कि अपने रिलेशंस को एक्सपेंड करने वाला है, अपने रिलेशंस को और ज़्यादा बढ़ाने वाला है, खासकर यूरोपियन कंट्री से, यूरोपियाई देश से, ऐसा यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। तो एक छोटा सा आर्टिकल है, इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं है। अब इनफैक्ट यहाँ पे साथ में मिलकर काम करेंगे, खासकर आप कह सकते हो एनवायरनमेंट वगैरह को भी लेकर यहाँ पर काम करने वाले हैं, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। और क्या है हमारी इंपॉर्टेंट, तो पेज नंबर 12 के ऊपर आएंगे, that is business section. Economy से रिलेटेड आर्टिकल, एक आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को ये मिलेगा। बोला ये गया है जो सर्विसेज आपका जो सर्विस सेक्टर है वो भी काफ़ी हद तक गिर चुका है, ठीक है। मतलब आपको मालूम होगा सर्विस सेक्टर के अंदर जितने भी सर्विस करने वाले लोग हैं वो भी काफ़ी हद तक डाउन हुआ है। रीज़न क्या है? रीज़न है कोविड नाइन्टीन पैंडमिक। इनफैक्ट हमारी इकोनॉमी वगैरह भी आपको काफ़ी हद तक डाउन देखने को मिलेगी। सर्वे हुआ है, सर्वे में यहाँ पर ये पता लगाया गया है ये कॉन्ट्रैक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। इंडिया का जो सर्विस सेक्टर है वो लगभग आप कह सकते हो लास्ट मंथ लगभग जुलाई 2020 से ही काफ़ी हद तक डाउन होता हुआ नज़र आ रहा है। और जो ये परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स है आप कह सकते हो इन्होंने यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन दी और बोला है 41.2% का आप कह सकते हो यहाँ पर इस रेट की, इस रेट से जो है यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है। और ये जो कॉन्ट्रैक्शन है काफ़ी ज़्यादा हो चुका है सर्विस सेक्टर में, ऐसा पहले देखने को नहीं मिला था, लेकिन अब यहाँ पर चीज़ें बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं और उसी को रिगार्डिंग यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल दिया गया है। नाउ अब चलते हैं अपने एडिटोरियल सेक्शन पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। नाउ आते हैं पेज नंबर सिक्स के ऊपर, दैट इज एडिटोरियल सेक्शन. यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही आर्टिकल देखने को मिलेगा जो कि आपको पढ़ने लायक है, वो है काफ़ी इंपॉर्टेंट, वो ये वाला है। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं अफ्रीका के साथ इंडिया के रिलेशंस की, चाइना का क्या एंगेजमेंट है अफ्रीका के अंदर, खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर का डिस्कशन किया गया है। हम लोग इसके बारे में बातचीत करेंगे। उससे पहले मैं आपको ये वाला बता दूं, इस वाले आर्टिकल में भी यहाँ पर कुछ चीज़ें बताई गई हैं, जैसे कि वायरस को लेकर, कोविड को लेकर, यहाँ पर कोविड का डेटा को लेकर बातचीत करी गई है, कोविड का डेटा कहीं पर सही है कहीं पर नहीं है, उसको लेकर चर्चा करी गई है। मतलब यह आर्टिकल आप बिल्कुल स्किप कर सकते हो, बिल्कुल यहाँ पर हमारे पढ़ने लायक नहीं है, हमारा सिर्फ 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 यहाँ पर टाइम वेस्ट होता हुआ नजर आने वाला है। अब यहाँ पे ये जो आर्टिकल है इसके अंदर आप कह सकते हो चाइना के ऊपर काफ़ी ज़्यादा नज़र रख रखी है। चाइना के क्या ये जो कोविड नाइन्टीन है कहाँ से ओरिजिन हुआ है, हो सकता है चाइना से ओरिजिन हुआ हो, ऐसा स्टेटमेंट दिया गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, इन्वेस्टिगेशन वगैरह जारी है, अभी यहाँ पर बहुत सारे रिपोर्ट्स आनी बाकी हैं, उसके बाद ही हम लोगों को पता चलेगा कोविड कहाँ से ओरिजिन हुआ है। वही सारी जनरल सी बात है जो कि हम लोग शुरू से ही लगभग एक डेढ़ साल जब से कोविड आया तब से पढ़ते हुए आ रहे हैं, वही चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं। इकलौता आर्टिकल है आज का, सिर्फ और सिर्फ इसको पढ़ना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बात करी गई है एक पार्टनरशिप अफ्रीका के साथ। अगर हम लोग बात करें इंडिया और अफ्रीका के कोऑपरेशन खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर में, वो कैसे हैं आगे हम डिस्कस करेंगे। चाइना का क्या यहाँ पे एंगेजमेंट है एग्रीकल्चर सेक्टर में, खासकर अफ्रीका वाले रीजन में, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे बोला यह क्या है, एक हिस्टोरिकल सॉलिडेरिटी है अगर यहाँ पे रहने वाली है, मतलब एक इतिहास में काफ़ी अच्छा रिलेशन है, तो एक मॉडर्न पार्टनरशिप में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। इस टाइप का ट्वीट किया गया था हमारे external affair minister S Jaishankar साहब के साथ साथ इनके द्वारा जब ये गए थे कीनिया के ट्रिप पर, ठीक है। अभी हाल ही में कीनिया गए थे तो उसी के बाद यहाँ पर ये चीज़ें बोली गई हैं। न्यू दिल्ली का यानी दिल्ली यानी कि इंडिया का काफ़ी बड़ा इंगेजमेंट है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के साथ। बहुत सारे अलग अलग प्रोजेक्ट के में अगर हम बात करें तो इंडिया जो है लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड करवाता है, उसका कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव्स कोऑपरेशन अगर हम लोग बात करें बहुत सारे सेक्टर्स में अलग अलग जगह पर दोनों ही कंट्रीज़ मिलकर काम करती हैं। साथ ही साथ एक इंपोर्टर भी है फ्रूट्स, नट्स, ग्रेन्स, पल्सेस क्या यहाँ पे आप कह सकते हो इस कॉन्टिनेंट से, यानी इंडिया जो है इन चीज़ों को इंपोर्ट भी करता है। और आप देख पाओगे कि लगभग अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो लगातार बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है काफ़ी टाइम पहले से। 65% जो कि आप कह सकते हो दुनिया भर की जो कल्टीवेटेड अरेबल लैंड है, और अब यहाँ पर आप कह सकते हो 60% जो है वर्क फोर्स है, और लगभग ऑलमोस्ट 20% सब सहारन अफ्रीकन जीडीपी है। मतलब एग्जैक्टली मैं आपको बताता हूँ क्या है ये परसेंटेज पे मत जाओ कि ये है कि देखो अफ्रीका की जो इकॉनमी है ना वो ज़्यादातर डिपेंडेंट है एग्रीकल्चर सेक्टर पर, और अफ्रीका के अंदर आपको ये एग्रीकल्चर ज़्यादातर देखने को मिल जाएगा, सबसे ज़्यादा एग्रीकल्चर वहाँ पे आपको वहीं पर देखने को मिल पाएगा। अफ्रीकन जो कॉन्टिनेंटल फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है वो भी यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, एक मतलब काफ़ी ये इंपॉर्टेंट पार्ट, काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर देता है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग बात करें पोस्ट पेंडेमिक रिलेशन के बारे में, मतलब कि दुनिया भर से जो दुनिया भर का जो रिलेशन है वो कोविड के बाद कैसे हैं, ठीक है, उसी की वजह से यहाँ पर एक ज़रूरत है कि हम लोग एक पार्टनरशिप करें एग्रीकल्चर सेक्टर में, खासकर अफ्रीका के साथ, ठीक है, तो उसी के बारे में यहाँ पर चर्चा करी गई है। देन उसके बाद हम लोग बात करते हैं चाइना के बारे में। तो चाइना का क्या एंगेजमेंट है अफ्रीका के सेक्टर में, तो उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो पिछले कुछ सालों में चाइना का काफ़ी बड़ा एंगेजमेंट हो चुका है अफ्रीका में, और चाइना का जो एंगेजमेंट है इस रीजन में काफ़ी बढ़ता हुआ नज़र भी आया है। और ख़ासकर यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो चाइना ने अप्रोच किया है जो भी चाइनीज़ कॉरपोरेशंस हैं या फिर स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, उन्होंने यहाँ पर पूरी तरह से कोशिश करी है, चाइना ने पूरी तरह से कोशिश करी है कि अपना एक सोशो पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और एनवायरमेंटल इम्पैक्ट दिखाएं। एक तरीके से पूरा का पूरा अफ्रीका के अंदर यहाँ पर ये सारी के अंदर आपको सकते हो डोमिनेट करने की कोशिश करी है चाइना ने, ठीक है। और चाइना यहाँ पर इन चीज़ों को कंट्रोल करने की पूरी तरह से कोशिश कर रहा है आज के टाइम पर। चाइना आज के टाइम पर अफ्रीका का एक one of the largest trading partner भी आपको देखने को मिलेगा। उसी के साथ यहाँ पर चाइना इंफ्रास्ट्रक्चर मार्केट्स आज के टाइम पर एग्रीकल्चर सेक्टर की तरफ घुसता हुआ नज़र आ रहा है। पहले तो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा वर्क करता हुआ नज़र आता था, खासकर अफ्रीका में। आज के टाइम पर एग्रीकल्चर की तरफ काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, उसके बारे में यहाँ पे चर्चा करी गई है। क्योंकि आज के टाइम पर क्या है ना, एग्रीकल्चर के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें देखो बढ़ती हुई नज़र आएंगी। और जो ये एंगेजमेंट है खासकर एग्रीकल्चर के अंदर, एक आप कह सकते हो पूरा का पूरा जो चाइना है इसकी पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी लेकर चल रहा है। और यहाँ पर चाइना ने इंडस्ट्रियल पार्क्स वगैरह भी बनाने की कोशिश करी है, इकोनॉमिक जोन्स यहाँ पे बिल्ड करे हैं अफ्रीका के अंदर। और उसी वजह से यहाँ पर आप लोग देख पाओगे चाइना जो है काफ़ी हद तक आप कह सकते हो इंगेज हो चुका है अफ्रीका के साथ में, ठीक है। उसी के साथ और भी यहाँ पर चीज़ें ये बोली गई हैं, जैसे कि जो ऑपरेशंस है अफ्रीका के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये जो चाइना के जितने भी ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं अफ्रीका में वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे ग्लोबल एक्सपीरियंस लेवल पर। और साथ ही साथ यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए और चाइना का बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर, अफ्रीका के अंदर। और बात करें टेक कंपनीज़ की, तो टेक कंपनीज़ के सेक्टर में भी चाइना का काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। आप कह सकते हो कि बहुत सारा फंड्स वगैरह इन्वेस्ट कर रखा है टेक कंपनीज़ के सेक्टर में भी इन अफ्रीकन फिनटेक फर्म्स के अंदर, ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया। और बहुत सारी चाइनीज़ एंटिटीज़ हैं आज के टाइम पर वो एक्टिव हैं अफ्रीका के एग्रीकल्चर लैंडस्केप में। और पिछले दसियों साल से यहाँ पर आप देख पाओगे ये चाइना की एंटिटीज़ आपको ये इसके अंदर एंगेज देखने को मिल पाएंगी। और जाम्बिया की बात करें, जाम्बिया भी आपको एक अफ्रीका का रीजन देखने को मिल पाएगा। चाइनीज़ फर्म्स ने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है एग्री टेक, ताकि जो है ट्रेडिशनल यानी कि जो ये पुराने ज़माने में काफ़ी सारे चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता था उन चैलेंजेस को टैकल किया जा सके, एक नई नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा सके, उसी चीज़ को भी यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है चाइना ने। एक तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो कि नई नई टेक्नोलॉजी, ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है ताकि ड्रोन से हम लोग यहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर में और ज़्यादा प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकें। उसी के साथ लगभग 20 एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेशन सेंटर यहाँ पर सेटअप करे गए चाइना के द्वारा इस कॉन्टिनेंट में, ठीक है, जहाँ पर चाइनीज़ बहुत सारे एग्रोनॉमिस्ट देखने को मिल पाएंगे जो कि डबल नई नई वेराइटीज़ के ऊपर काम कर रहे हैं, क्रॉप यील्ड्स को बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। मतलब कि चाइना का एंगेजमेंट बहुत बड़ा है अफ्रीका सेक्टर में। ये वहाँ पर बैठ के कोशिश ये कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा आप कह सकते हो कि एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर एंगेजमेंट हो सके। और उसके बाद जो है चाइना इससे डेफिनेटली बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी उठाने वाला है। और इसी के रिगार्डिंग बहुत सारी वर्कशॉप्स वगैरह भी कंडक्ट करवाई गई हैं ताकि जो छोटे छोटे फार्मर्स हैं उनको ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करवाई जा सके। तो ये चाइनीज़ कंपनीज आज के टाइम पर करती हुई नज़र आएंगी।
अपना जो फ्यूचर है, अपने फ्यूचर रिलेशंस को और ज़्यादा यहाँ पर ये स्ट्रॉन्गर करती हुई नजर आएंगी, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, अगर हम लोग बात करें इंडिया के लिए क्या टेक अवेज हैं, तो इंडिया और अफ्रीका के एग्रीकल्चर कोऑपरेशन की बात करें आज के टाइम पर, तो इनके बीच में भी एक कैपेसिटी बिल्डिंग आपको इनिशिएटिव देखने को मिल पाएगा। हालांकि यहाँ पर एक तरीके से एक India Africa Institute of Agriculture है, रूरल डेवलपमेंट इन मालावी। तो आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर इंडिया भी अफ्रीका के अंदर खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर में वर्क करता हुआ नज़र आएगा। इंडियन फार्मर्स बहुत सारे हैं जिन्होंने लगभग छः लाख हेक्टेयर ज़मीन खरीद रखी है कमर्शियल फार्मिंग के लिए, और ये ज़मीन कहाँ पर है, ये अफ्रीका के अंदर आपको ये ज़मीन देखने को मिल, मिल पाएगी, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर काफ़ी हद तक ज़मीन भी खरीद रखी है बहुत सारे इंडियन फार्मर्स ने, और यहाँ पर आप लोग देख पाओगे उसका भी एक इम्पैक्ट है। और एक तरीके से यहाँ पर भी आपको कोऑपरेशन देखने को मिलेगा खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर में। केरला की सरकार ने यहाँ पे कोशिश ये करी है कि देखो आज के टाइम पर जो अफ्रीका है वहाँ से ज़्यादा इंगेजमेंट हो, वहाँ से ज़्यादा कोलैबोरेट कर सके। और यहाँ पे हमारी कोशिश ये रहने वाली है कि हम लोग आठ लाख टन एक तरीके से वन ईयर के अंदर आठ lakh ton raw cashew nuts यानी कि जो काजू होते हैं उसको एक तरीके से इंपोर्ट कर सकें, तो उसका प्रोडक्शन भी होना चाहिए अफ्रीका के अंदर। तो उसके प्रोडक्शन के ऊपर केरला और अफ्रीका मिलकर काम करने वाले हैं, उसके साथ काम कर भी रहे हैं। अगर हम आज के टाइम में बात करें करंट स्टेटस, तो इंडिया जो है 0.83 लाख टन जो है आप कह सकते हो कि जो ये कैश्यू नट्स हैं उनको इंपोर्ट करता है, लेकिन उसको बढ़ाने की बात करी गई है, एट लाख टन पर ईयर करने की बात करी गई है। तो आप समझ सकते हो कि इसके लिए प्रोडक्शन भी काफ़ी भारी भरकम चाहिए, और उसी के लिए यहाँ पर आप कह सकते हो दोनों मिलकर जॉइंट ओन्ड ब्रांड के ऊपर काम कर रहे हैं। और ये एक तरीके से जो ये प्रपोजल रखा गया है अफ्रीकन अफ्रीका कोलम कैश्यूज़ करके यहाँ पर एक जॉइंट ओन्ड ब्रांड हो सकता है, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हम लोग को आने वाले टाइम पर देखने को मिलेंगी, खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर में इंडिया और अफ्रीका के बीच में भी, ठीक है। लेकिन क्या है कि चाइना की तरह भी हम लोगों को अपना इंगेजमेंट काफ़ी तेज़ी से बढ़ाना पड़ेगा, खासकर इस अफ्रीकन नेशंस के अंदर, क्योंकि एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। दूसरी चीज़, अफ्रीका में आपको बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज भी देखने को मिल जाएंगे और उससे भी हम लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। तो हम लोग लोग अपना कहीं ना कहीं इंगेजमेंट हर चीज़ में बढ़ा सकते हैं और वहाँ से काफ़ी सारा फ़ायदा उठा भी सकते हैं हम लोग। जैसा कि यहाँ पर चाइना आज के टाइम पर आप देख पाओगे काफ़ी ज़्यादा अपना फुटप्रिंट वगैरह बढ़ाता हुआ नजर आएगा इस रीजन में। तो इंडिया को भी काफ़ी कुछ सीखना है और इंडिया भी जो है काफ़ी कुछ हेल्प कर सकता है अफ्रीका के बदले में। यहाँ पर काफ़ी बढ़िया पार्टनरशिप होने वाली है और बाकी सारी चीज़ें भी यहाँ पर मिलने वाली हैं, ठीक है। तो उसी के रिगार्डिंग ये आर्टिकल है, हालांकि छोटा सा आर्टिकल नहीं है, बहुत लंबा आर्टिकल है, लेकिन फ़िलहाल हम लोगों को समझ में आ चुका है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप कह सकते हो कि ये GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।